क्या कोई अगोरी मार्ग है? निश्चित रूप से है। यह अभी बहुत सक्रिय अध्यात्मिक प्रक्रिया है। ताजा शव में कुछ संभावनाएं होती हैं, तो कुछ प्रणालिया उसका इस्तेमाल करती है। अगर आप वाकई मुर्दे को जिन्दा होते और उस तरह की चीज़ें देखना चाहते हैं, तो यही वो लोग हैं। अगोरी का मतलब है घोर मतलब भयानक। अगोरी का मतलब है जो भयानक से परे हो। तो क्या कोई अगोरी मार्ग है निश्चत रूप से है। यह अभी बहुत सक्रिय आध्यात्मिक प्रक्रिया है। लोग अलग अलग पदार्थों का इस्तिमाल करते हैं कई अलग अलग चीज़ें करने के लिए। अरश्टी डेट बारी आध्यात्मिक प्रक्रियात्मिक अलग प्रक्रियात्मिक प्रक्रिया है। कैसे मरा इसलिए कुछ लोग जो नहीं चाहते कि ये पता चले वो प्लास्टिक के शीट से उन्हें ढग देते हैं ताकि लोग उसे देखना सकें उस आदमी के उम्रे कितनी है वो नहीं बताएंगे लेकिन अगोरी जानना चाहते हैं अगर वो एक युवक है जो एक प्रचुर जीवन था और वो किसी वज़े से मर गया वो उस तरह का शरव चाहते हैं जब ऐसा होता है तो वो वहाँ काम करना चाहते हैं वो उस उर्जा का लाब उठाना चाहते हैं जो निकलती है जब शरीर जलने लगता है तो इस प्राण को तुरंत बाहर निकलना होता है जब वो बाहर निकलता है वो उस जीवन उर्जा का लाब उठाकर अपने साथ कुछ करना चाहते हैं अगर आप उसका विज्ञान नहीं जानते आप बस ये नहीं सोच सकते कि ये सब अजीब है हाँ ये कुछ करने का एक चरम तरीका है ये हर किसी के लिए नहीं है कोई ऐसा रास्ता क्यों चुनेगा क्योंकि वो जीवन को अच्छे और बुरे की तरह नहीं देखते वो बस जीवन को परम प्रकृति की और एक संभावना के रूप में देखते हैं वो कैसे की परवा नहीं करते वो परवा नहीं करते की वो वहां कैसे पहुँचेंगे अगोर कभी भी सामाजिक रूप से स्विकार रेमार्ग नहीं रहा है क्योंकि वो लोग जो चीज़ें करते हैं वो आपकी किसी भी कलपना से एकदम परे है तो वो तमाम तरह की चीज़ें करते हैं यह ऐसे लोग होते हैं अगर आप वाकई मुर्दे को जिन्दा होते और उस तरह की चीज़ें देखना चाहते हैं तो यही वो लोग हैं ये बहुत मैं कहूंगा कि खुरू टेक्नावलची अपरिपक्को टक्नीक है अगर आप एक टक्नीक के तोर पर आध्यात्मिक्ता की सभी प्रणालियों को देखना चाहते हैं तो ये बहुत अपरिपक्को टक्नीक है लेकिन फिर भी एक टक्नीक है ये काम करती है लेकिन अपरिपक्को है देखिए अब अगर आप पानी खुजना चाहते हैं आप खाली हाथों से कुआँ खोच सकते हैं या आप सब्बल और फावडे से खोच सकते हैं या आप किसी और तरह के और बड़िया बर्मो का استعمال करके खुदाई कर सकते हैं या आप एक ड्रिलिंग मशीन से खुदाई कर सकते हैं आज आप पास्ता में उसे लेजर से कर सकते हैं ये महेंगा है इसलिए कोई नहीं करता वरना आप लेजर से कुवाँ खोच सकते हैं वही कुवाँ, वही पानी लेकिन आपका तरीका अलग है तो अगर आप खाली हाथ से उसे करते हैं तो जब तक आप पानी पिएंगे आपके हाथों में कोई नाखून या तवचा नहीं बचेगी लेकिन आपको परवाँ नहीं है क्योंकि आपको बहुत प्यास लगी है और ये बहुत लंबी प्रक्रिया भी होने वाली है लेकिन फिर भी आपको परवाँ नहीं है आप कहीं नहीं देखना चाहते सिवाए इसके कि जहाँ पानी है आप बस वहाँ जाना चाहते हैं अगर आप वैसा कुछ करना चाहते हैं तो हाँ लेकिन उस तरही की चीज में समस्या ये है कि जब तक आप पानी तक पहुँचेंगे शायद आपके हाथ घिस के खत्म हो जाएं लोग पहुँचे हैं अगर आपके पास उतने मजबूत हाथ नहीं है तो जब तक आप पानी तक पहुँचेंगे वो हड़ियों तक घिस जाएंगे और आपकी त्वचा उतरने के बाद शायद आपके पास और खोदने की ताकत ना बचे तो वो ऐसे मार्क हैं जिन पर अगर हजार लोग कंभीरता से चलें तो शायद कोई एक सफल हो बाकी खो जाएंगे इन मार्गों को आम तोर पर आध्यात्मिक आयाम से अधिक तंतर शक्तियां पानी के लिए अपनाया जाता है इसलिए वो उस मार्क पर जाते हैं एक आध्यात्मिक प्रक्रिया के रूप में भी एक संभावना है लेकिन ज्यादतर लोग शायद वहां तक नहीं पहुँचेंगे क्योंकि ज्यादतर लोगों में उस तरह की लगन नहीं होती ना उन में उतना साहस होता है ना ही वो गिन को संभालने में सक्षम होते हैं क्योंकि अगोरी मार्ग पर आपको सबसे घिनौनी चीज़ें करनी पड़ती है लेकिन ऐसे लोग वो चीज़ें करते हैं जो कुछ शक्तियां हासल करना चाहते हैं जीवन पर हावी होना चाहते हैं दूसरे लोगों पर हावी होना चाहते हैं उस संदर्भ में, हाँ, ये एक सक्रिय और असरदार मार्ग रहा है, ये कुछ लोगों के लिए एक सक्रिय और असरदार आध्यात्मिक प्रक्रिया भी रहा है, लेकिन ऐसे लोग बहुत कम हैं, दूसरों के लिए नहीं, दूसरे लोग इस तरह के मार्गों पर तूट वो बस तूट जाएंगे, क्योंकि इसके लिए अलग करेगा होना होता है। वो उस मुकाम तक पहुंचना चाहते हैं, जहां आप जिस चीज़ से नफरत करते हैं, वो उससे दोस्ती करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि जैसे ही आप किसी चीज को पसंद करते हैं और किसी चीज को ना पसंद करते हैं आपने अस्तित्तों को बांट दिया है और जब आपने अस्तित्तों को बांट दिया है तो आप उसे गले नहीं लगा सकते तो वो वो कर रहे हैं जिसे आप सेहन नहीं कर पाएंगे. जो आपके लिए सबसे घिनोना है, उसी को वो दोस्त बनाएंगे, क्योंकि वो इसे दूर करना चाहते हैं कि उन्हें क्या पसंद है और क्या पसंद नहीं. उनके लिए सब बराबर है. ये ब्रह्मान को गले लगाने का एक तरीका है.